नमस्कार विद्यर्थी मित्राद्नों डॉक्टर सुशेल स्पोटलाइडिया आपले यूट्यूप चैनल बर तुम्ता सर्वांता स्वागता है या लेक्चेर मदे आपन GDP तैचानंतर GVA तैचानंतर GDP डिफलेटर आशा महत्वा चा टर्म समझुन गुए तर आता है GDP जे आहे तर GDP चे अब अपती मदे ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोड़क्ट जे कैया है तर इचा मदे काया आस्तना की काही बेसिक गुष्टी चात लक्षा ठेवा की मॉनेटरी वैल्यू एची जी डेफिनेशन आहे ती चात एक महत्वा ची बाब आहे मॉनेटरी वैल्यू कसली मॉनेटरी वैल्यू तर इकोनामी मदल्या फाइनल गुड्स अन्ड सर्विसस ओके मज़े वस्तु आनी सेवा हे जब फाइनल आहे तर तैंची जी काही मॉनेटरी वैल्यू आहे आना इना स्पेसिफिक पिरेड आफ टाइम एका वीशिस्ट वेड मॉनेटरी वैल्यू मंजे जडी पी आसते है आता खरतर इचा मदे जे आहे कि डोमेस्टिक टेरी टेरी मदला हे सगड़ा हे कारण ही डोमेस्टिक प्रोडक्ट आपन भंतो तर मां तुम्ची डोमेस्टिक टेरी टेरी काया आसते तर हे एक महत्वाचा है बर्याजदासा प नकासा है सगड़ा ते सगड़ास पॉलेटिकल फ्रंटियर जे उड़ा काया हे ते सगड़ान छा इचा मदे विचारा हे ओके दुसरी महत्वाची गोष्ट जै पॉलेटिकल फ्रंटियर भर-बर ती मंजे गाए कि टेरी टोरियल वाटर्स जे काया हे कि एक अंधर इतस तर ती एक बाब अपन लग्षाठे उना गर्जेचा है कि नेमका डोमेस्टिक टेरिटरी मन्जे का यास्त तर ती चाथ सग्ड़ा पॉलिटिकल फंटेयर्स, टेरिटरियल वार्टर आनी जे कमर्शियल वेकल सस्त जे आपला भार्तिय लोकानी इंडियन रेसिडेंट्स द्वारे चालो ले जाता तेही इचा मदे आता याना अना एमबेसी एंड कांसुलेटेड तर या सग्ड़ा गुष्टी इचा मदे आता तर पुर्चीजी टर्म है अपली ती मन्जे जी वी ए ग्रॉस वेल्यू आड़ेड तर हे एक महतवाच जाए बगा ही टर्म कुप न्यूज मदे आसते आज कल मजे आता हाँ बेसी कंसेप्टा जाए एकोनामी सा कि काई वेगड़ी गुष्ट नहीं है आता इचा मदे नावाता जाए ग्रॉस वेल्यू आड़ेड मंजे का है तर इचा मदे जो विशेए सकड़ा तो कशाचा है वेल्यू आड़ेड सा कि वेल्यू जाका है तर आपने मदे तर सग्रात महतवाची कुष्ट जी आए कि GVA ये सेक्टर स्पेसिपिक असत मंजे प्रत्यक स्पेक्टर मदे वेगड़ा पद्धी नहीं है वीचार केला तो सेक्टर स्पेसिपिक मंजे प्रत्यक शेत्रातला GVA वेगड़ा पद्धी बगितला तो पन GDP का यासत तर GDP अपले एकोनामी मदल्या सर्वो सेक्टर बदल अल सेक्टर्स ओके आता बगा GVA स्पेक्टर से स्पेसिपिक है मंजे कोल संबंधी वेगड़ा है आना तरेल बेजा वेगड़ा आसा तीपिकली पन GDP में एकाय होता कि सग्डे जे GVA आहेत अल सेक्टर चे GVA त्याना इकत्र क किती टाक्स लाग ले ले आके आनि तीचा टून सबसीडिस किती दिले ले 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 आते लिले माइनस के ले दा तरेलेंसलों multiplier अजे टाक्स अट हो तो सबसीडिस माइनसलों के लिली दाते आनि सर्व सेक्टर चे GVA तीचा तून अपले ऑपले अपले जेबी ऐड़ा GDP मालता आ है, तर, Gross Value Add, पूर चीजी टर्म आ है अपली, तर ती टर्म है, जीडीपी डिफलेटर, ओके, तर बारदा है यहा टर्म्स जया है, त्यागाँ वझाइं, त्याज कन्फिूस होता स्ता, दूछी खेटले गिदेलेटर का स्ता था, जीडीपी डिफलेटर मंझेगा है, दोन वर्षान मदले जाके किम्ती अस्तत मते या दोन वेगवगडी वर्षे मंझे फॉर एक वर्षे जासता आपले ते कॉंस्टन्ट प्राइस बेस एर जाहे क्या दूसरा कुछ लग मंझे तुम्ही आशा पत दती ने GDP डिफलेटर बस बगू शकता कि nominal GDP मंझे त्या वर्षे जाजा प्राइस अस्तिल ओके अट कुरंट प्राइस 2020 के लापन अपन याला रियल जीडीपी अट कॉंस्टन्ट प्राइस मंझे इसका है बेस एर आताब बेस एर जाहे समझा फॉर एक्जामपल दोन जारा करा गुनेला शंबर तर हे GDP deflator है इचामपल देता फायदा काया है तर inflation किती धालेला है मंझे महागाई जी काया सते तर ती महागाई नेमकी किती वाड लेले आ है तर हे आपन काडूशक तो मंझे दोन अजार अक्राचा तुलने मदे किम्ती वाड लेले आ है तो ते आपलेला लक्षा देता निमनोंचे एक बेसी अर गेत लेला सतो तो ते आला GDP deflator है तो यह तीन टर्म होते है GDP ते चाना तर जी भी है GDP deflator तर आश्यास पद दिनी महत वाचा गुश्टिया आपन डिसकस करत रहा हू तुमचे काई यह संबंदी चे काई प्रश्णास तील के वाचादी टीपिकल टर्म हाँ सेल तरती तुमें टाकू शकता तरती आवी ही आपन बगवयात स्पोटलाइट बरबर जोड़ लेल राए स्पोटलाइट लाइक करा, शेयर करा, सब्स्राइब करा, धन्यवत विद्धेर्थी मित्र अन्नौ